हेलो गाइस, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। एक बार फिर से आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल ज्ञान रुचि में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपको बहुत कुछ दिखाने वाले हैं, घुमाने वाले हैं, क्योंकि आज हम खुद घूम रहे हैं तो इसीलिए हम आपको भी घुमाएंगे। अभी तो हम आए हुए हैं डॉक्टर के यहाँ, हमारी ननंद आई हुई थी तो उनकी थोड़ा तबीयत सही नहीं थी तो उनको लेकर हम हॉस्पिटल आए हैं। वो अभी डॉक्टर को दिखा रही हैं, अंदर है, तो मैंने सोचा कि थोड़ा सा वीडियो शूट कर लेते हैं आप लोगों के लिए, तो हम बाहर का वीडियो शूट कर रहे हैं और ननंद हमारी अंदर है, डॉक्टर को दिखा रही हैं। तो देखिए यहाँ पर कितना अच्छा लग रहा है, बाहर बिल्कुल खुला खुला सा है, रोडें बनी हुई हैं और गाड़ियाँ बहुत कम चल रही हैं। ये हमारे देवर आए थे तो इनको हम भेज दे रहे हैं घर और बाद में हम जाएंगे अपनी फोर व्हीलर से। तो देखिए वो चले गए हैं और अभी हम यहाँ पर हैं, थोड़ा यहाँ पर घूमेंगे फिरेंगे टहलेंगे, उसके बाद हम अपनी ननंद के साथ जाएंगे। हस्बैंड भी हैं हमारे साथ में, तो हम तीनों लोग एक साथ जाएंगे और फिर हमको मार्केट में भी थोड़ा सा सामान लेना रहेगा, हम मार्केट भी जाएंगे। मार्केट क्या हमें जाना है, हमें बाज़ार जाना है, वहाँ से हमें सब्जी भी लेनी है। तो अभी रास्ते में यहाँ से निकलेंगे तो हम बाज़ार का भी आपको पूरा दिखाएंगे। आप सभी लोग हमारे साथ बने रहिएगा, पूरा vlog देखिएगा, आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो हम सब लोग टहल रहे हैं, देख रहे हैं ननंद कितनी देर में निकल रही हैं। जब तक वो नहीं निकलती हैं तब तक हम आपको बाहर का नज़ारा दिखा देते हैं। तो ये सारे मकान बने हुए हैं रोड पे, तो हम बाहर रोड पे ही खड़े हुए हैं और वो अंदर हैं। देखिए हम अंदर जा रहे हैं, उनको काफ़ी देर हो चुकी है, अभी वो बाहर नहीं निकली हैं, उनके आने का इंतज़ार कर रहे हैं हम। जैसे ही वो आ जाएंगी वैसे ही हम लोग यहाँ से निकल जाएंगे। शाम के चार बज रहे हैं, हम लोग चार बजे के करीब आए हुए हैं यहाँ पर। बाज़ार से सब्जी लेनी थी इसलिए हम चार बजे आए थे। हमने सोचा था कि चार बजे से बाज़ार भी लग जाएगी और हमको सब्जी भी मिल जाएगी। हमारे यहाँ की बाज़ार जो होती है वो शाम को ही लगती है, तो इसलिए हम शाम को ही जाते हैं। और ये ननंद हमारी बस निकल चुकी हैं, देखिए ये आ गई हैं और अब हम लोग गाड़ी पे बैठ लेंगे और सीधे चले जाएंगे। ये अपनी रिपोर्ट अपने हाथ में लिए हुए हैं, जो डॉक्टर ने इनको दवाइयाँ लिखी हैं, तो ये अपनी दवाइयाँ लेंगी और हम लोग घर की तरफ जाएंगे। पहले सब्जी लेंगे और उसके बाद घर जाएंगे। ये हमारी गाड़ी भी खड़ी हुई है बगल में, गाड़ी में हम बैठ जाएंगे और बाज़ार की तरफ जाएंगे। आपको थोड़ा सा बाज़ार का भी सीन दिखाएंगे, रोड का भी दिखाएंगे। देखिए ये हमारे यहाँ का रोड है और हम जा रहे हैं बाज़ार सब्जी लेने।
देखिए चारों तरफ से पेड़ लगे हुए हैं और ये हम बाज़ार पहुंचने वाले हैं। ये अभी हम बाज़ार नहीं पहुंचे हैं, ये हमारे रास्ते में दुकान लगी हुई है जहाँ पे ये सब्जियां बेच रहा है, लेकिन हम यहाँ पे नहीं लेंगे सब्जी, हमको मार्केट से लेनी है तो हम वहीं लेंगे। हम वहीं पे लेते हैं क्योंकि वहाँ पे ताज़ी सब्जी आती है तो हम ताज़ी ताज़ी सब्जी ही लेते हैं। हमको थोड़ा पत्तेदार सब्जी भी लेनी थी इसलिए हम ताज़ी ताज़ी सब्जी लेंगे। तो ये हम पहुँच चुके हैं बाज़ार और यहाँ पे देखिए सब्जी बिक रही है। आपको देख के लग रहा होगा कि ये सारी सब्जी ताज़ी ताज़ी सी है, पत्तेदार सब्जी है, टमाटर भी बढ़िया ताज़े ताज़े से हैं। तो हम यहीं पे सब्जी लेंगे। देखिए कितनी बड़ी दुकान लगी लगी है, सारी दुकानें ये सब सब्जी किसानों की दुकानें हैं। जो सब्जी यहाँ आती है पूरी ताज़ी ताज़ी फ्रेश सब्जी आती है। और पीछे खुदाई का काम चल रहा है उस तरफ रोड पे। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं कितनी मिट्टी लगी हुई है, ईंटें भी लगे हुए हैं। तो मार्केट तो हमारी लगी है लेकिन बहुत भीड़ नहीं है क्योंकि यहाँ पर खुदाई का काम भी चल रहा है।